मुझा यह क्या है तुम्हें रोज रोज क्या पहन के आ जाती है सर मैं कुछ समझी नहीं सर मुझे नहीं पता तुम अब तक कैसे काम करती आ रही थी लेकिन मेरे साथ इस ओफिस में काम करना है ना तो यह सब नहीं चलेगा से पर मैं तो हमेशा से ऐसी थलर से क्पर पहनती हु पहनती हुनी थी कहि कि अब से पेंदी खिना हुख अब से एप से ओके अबसे यंग तेर्क्टी ब्लrG पीपन नहीं जाबेें और कल समझा पता तुम्हें क्या प्रएक जिए हेलो सर कितने सालों से यहां काम कर रहे हो सर काफे टाइम हो गया तो अल्मोस्ट फाइव यर्ज अक सर लेट आते है नहीं सर देखो मुझे पसंद नहीं मेरे ओफिस में कोई लेट आए तो आएंद अगर एक मिनिट भी लेट आए तो आफिस आने के सरवर नहीं है बड़ सर युमे लेव नहीं हो शोर सर, थैंक यू I must say, you have a great personality थैंक यू थैंक यू हाँ पुजा शालू, मेट पुजा सर पुजा, मेट शालू, माई नियू सेक्रेटरी अच्छा, तुम कल से जॉइन कर सकते हो अच्छा, तुम कल से मार्केटिंग टीम में विपिल सिंगल को असिस्ट करोगी सर, आप मुझे ऐसे रेप्लेस नहीं कर सकते मैंने हमेशा इतनी लगन और महनत से अपना काम किया मतलब तुम मुझे सिखाओगी काम कैसे करना तुम मेरे जादा देखे था, तो कल से आने के जरूद नहीं है, जाओ सर, अगर ऐसी वात है तो मैं रिजाइन करती हूँ ठीक है, निकलो वैसे हमारी इंडस्ट्री में बहुत लोग है, तुम से अच्छा काम करने वाले और बैतर दिखने वाले भड़ी के ओ, लाओना प्रड़ी के ओ, लाओना करता है मैं रिएली वेरी सॉरी सार, जाँ भी थोड़ी तेर में भीज़वा रहा हूँ यस सर, बस थोड़ी तेर में थेंक्यू यस सर शालू क्या है ये, तुमने गॉयल्स को रिवाइस कोटेशन दी भीजी अभीतार सॉरी सर, वो थोड़ा जल्दी यल्दी में रह गया क्या जल्दी यल्दी है भूले, तुमने पता निये, गॉयल्स कितने इंबॉर्टन क्लाइंट है हमारे लिए अगर ये प्रोजेक्ट हाथ से निकल गया तो कंपनी का कितना नुक्सान हो जाएगा सर, वो एक्शिली हमारी कंपनी के क्लाइन इतने सारे है, वो मेनेज कर पाना बहुत मिश्किल हो रहा है क्या मतलब है और डिफिकर्ट है मतलब तुम्हारी ज़ेसे अपने क्लाइन को जाने को तुम्हारे आने से पेले भी तो अच्छे से काम हो रहा तुम्हें काम पर एक डिवाइस कोटिशन बनाओ और जल्दी से पेज़ा कोई इसको सर मैं अभी की कोटिशन पर काम करती हूँ रोलो रुट हलो हलो Mr. Goyal Hello Mr. Kumar मैं आपकोई कॉल करने वाला था जस्ट अभी आपका कोटिशन देखा I must say, the numbers are quite impressive कोटिशन आपको मिल गया? हाँ वू आपकी सेक्रेटरी पूजा ने सेंड किया था एनिवेस आप आफिस आज़िए लेट्स दिसकूस दिस ओके या या शूर थेंक यू सर आप यहां कैसे हैं हाँ थेंक यू बोलना था वो तुमने लास्ट मुमेंट पे कोटेक्शन बेच के आपके कंपनी का काफी बड़ा नुकसान होने से बचा लिया और उन्हें मंदे को बुलाया यह प्रेजेंटेशन के वाँ ग्रेट नियूस सर सर वो मुझे आफिस से पता चल गया था तो मैं नहीं चाहती थी कि आपका फर्स्ट मन्त आफ जॉइनिंग में कुछ गरवर हो आपका फर्स्ट मन्त आफ जॉइनिंग में कुछ गरवर हो I don't know how to say this अगर तुम चाहो तो कंपनी फिर से जॉइन कर सती है कंपनी नीट से I'm sorry sir आपकी कंपनी तो मैं जॉइन नी कर पाँ गया वो जॉब से निकलने के बाद मैंने काफी सेल्फ टाउट किया दिन राज सोचती रही कि क्या वाके ही नहीं बाहरी सुंदरता अपने हुनर से जादा जरूरी होती है Anyway sir मैंने दूसरी कंपनी जाइन करती है वो भी अपने काबिलियत पर है Great मैं जानता हम उससे बहुत बड़ी गलती होगी है मेरी कंपनी को तुम जैसे होनार एंपलॉय और एक अच्छे इंसान को खोना पड़ा मेरी वजह से लेकिन जो तुमने मुझे सिखाया बैशे जिंदी के पर याद रखुआ रखुआ है Good luck for your future Many seniors in corporate sector are arrogant to their juniors but karma usually takes its entire circle so make sure to be kind and supportive to everyone around you If you are going through any psychological or relationship problem then you can join our positivity group by the name of Nijo Positive It's a community counselling group wherein you can submit your problems anonymously and people in the group will try to solve it or support you with positivity The link is in the description below Thank you Bye-bye